है कि है लो वेल्कम फ्रेंट्स मेरे नाम है अभी शेक सर्मा और मैं हूँ आपका ओलाइन ट्यूटर आज मैं आपको एक्सल सॉफ्टर पर बर्थ केल्कुलेशन के बारे मैं बताऊंगा तो चलिए आईए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें एक्सल सॉफ्टर को ओपन करना होता है एक्सल सॉफ्टर इस्टार्ट करने के बाद इंसर्ट पर हम जाके वर्डाट पर क्लिक करेंगे यहां पर मैं लिख लेता हूं बर्थ कैल्कुलेशन बि-i-r-t-h बर्थ कैल्कुलेशन सी ए-ल-सी-y-y-u-l-a-t-i-o-n-s बर्थ कैल्कुलेशन लिखने के बाद इस हैं लिख लेते हैं तो हेडिंग हम ढलते हैं नेम नेम के बाद यहां पर हम लिखेंगे डेट of birth date of birth के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे present e-r-e-s-e-n-t present date और इसे हम थोड़ा सा ठिसका लेते हैं ऐसे तो name date of birth present date तो पहले तो हम name लिखते हैं संदीप कुमार सुधीर मोहन आसिस सर्म अभिशेक वर्म यह हमने name लिख लिए अब date of birth डालेंगे इसे थोड़ा सा ड्रैक कर लेते हैं कॉलम की विट को बढ़ा लेते हैं date of birth डालते हैं मैंने यहाँ पे डाला आठवा महीना बाइस तारिक उन्निस सो पिच्यानवे यहाँ पे हमने डाल दिया चोज़ा बारवा महीना पंदरा तारिक उन्निस सो अठानवे यहाँ पे हमने डाल दिया shift दबाके 9 और 0 मतलब आपको ऐसा bracket लेना है और उसके बाद enter तो यह हमारा today निकल के आगया है दुबाए ट्राइए करते हैं equal t o d a y today shift दबाके 9 जीरो और enter इसे हम drag करा भी सकते हैं तो drag करा के भी आप today निकल सकते हैं तो हो गया हमारा present date उसके बाद हमारा data आगे बढ़ता है अब हमें आगे क्या क्या लिखना होगा जैसे आगे हमें निकलना है month m o n t h month निकलना है कि कौन से महीने में इन वेक्तियों ने जनम लिया मला इनका बर्थ कौन से मन्त में हुआ है तो इसे निकलने के लिए हमें क्या करना होगा equal t e x t text command shift दबा के 9 उसके बाद bracket लगाने के बाद हमें date of birth पे क्लिक करना होगा और उसके बाद हमें कौमा लगाएंगे उसके यह double quotation double quote लगाएंगे और उसके बाद हम four time mm mm डालेंगे और फिल double quotation लगाके bracket बन और enter तो देखिए इनका जो जनमता हुआ अगस्त मुआ है दुबाएंगे ट्राइ करते है equal text लिखेंगे उसके आद है ऐसा bracket उसके बाद date of birth पे कर देंगे हम क्लिक उसके बाद हम लगाएंगे कौमा double quotation और उसके बाद four time m डालेंगे और double quotation दुबारा bracket बन और enter तो यह हमारा December आगया drag करा लेते हैं तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा तो यह हमने drag करा लिया यह हमने निकाला था month अगर हमें निकालना है day कि कि किस दिन इन वेक्तियों ने जनम लिया मतला इनको date of birth है तो वो date of birth कौन से दिन पड़ा तो वो हम कैसे निकालेंगे equal equal के बाद हम यहाँ पर लिखेंगे text shift दबा के 9 उसके बाद हम date of birth पर क्लिक करेंगे comma लगाएंगे four time deal लिखेंगे और दुबारा double quotation sorry sorry यहाँ पर double quotation हमने शुरू में नहीं लगाया था यहाँ पर भी double quotation लगाना होगा उसके बाद bracket बंद करके enter करेंगे choose j दुबारा try करते है equal text shift दबा के 9 उसके बाद date of birth पर क्लिक करेंगे date of birth पर क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है comma लगाना है उसके बाद double quotation उसके बाद four time d और उसके बाद double quotation bracket बन enter तो यह देखे निकल गया है यह दोनों का choose j ही निकला है और अब यह से हम drag करा लेते हैं नीचे क्यों अच्छा अब next topic आपको क्या चीज हम मैं बताऊंगा next topic मैं बताऊंगा आपको कि इन वेक्तियों की age क्या है यह कैसे निकालेंगे मलब अगर संदीब कुमार है जिनकी date of birth है 22 तारीक आटों महिन है 1995 तो आज 17 तारीक है पहला महिन है दोजा 17 है तो हमें उनकी age देखनी है तो age कैसे आप निकालेंगे तो age निकालने के लिए क्या होता है equal dated if dated if कमांड होती है और shift दबा के 9 उसके बाद आपको क्लिक करना होता है date of birth पे date of birth पे क्लिक करने के बाद फिर कॉमा लगाएंगे और फिर present date पे क्लिक करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे आप और उसके बाद आपको double quotation लगा के y लिखना है तुबारा double quotation लगा के फिर bracket बन और enter ये 21 साल के हो गए तुबारा try करते हैं equal dated if फिर उसके बाद shift दबा के 9 उसके बाद हमें date of birth पे click करना है comma लगाना है फिर आपको present date पे click करना है comma लगाना है फिर double quotation y bracket लगाना है और enter करना है तो ये 18 साल के हैं ड्रैक करा लेते हैं थोड़ा जल्दी हो जाएगा अब age के बाद हमें क्या निकालना है age के बाद हमें निकालना है कि कभी कभी क्या होता है कि जैसे माली जे छोटा बच्चा तो हम उन्हें कहते हैं हाँ ये कितने साल का हो गया है तो हम कहते हैं कि ये एक साल दो महीने का हो गया है तो इसी तरह ये 21 साल के तो हो गया है लेकिन 21 साल कब हो गयते हैं अगस्त में लेकिन इस समय तो अगस्त नहीं चलना इस समय चलना है months उसके बाद हम extra months कैसे निकालेंगे ये try करते हैं हमें command चलाना है dated if का उसके बाद shift दबा के 9 और उसके बाद date of birth पे click comma फिर हमें present date पे click करना है comma double quotation लगाना है और उसके बाद हमें लिखना है year का extra month बनलब ym और bracket बन एंटर ये 4 महीने इन्हें extra हो गए है अच्छा आप दुबारा निकालते हैं equal dated if shift दबा के 9 उसके बाद date of birth पे click comma present date पे click sorry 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 present date पे click comma double quotation ym double quotation bracket बन और enter तो ये इन्हें एक महीन extra होगे है क्योंकि दिसंबर है तो अब जन्वरी चल लिए तो एक महीने extra होगे है equal dated if shift दबा के 9 उसके बाद date of birth पे click comma present date पे click comma double quotation ym double quotation bracket बन तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं extra months अच्छा जो extra months के बाद अब हम निकाल लेंगे days extra days कि extra days कितने दिन हो गए है तो year के हिसाब से तो हम extra days कैसे निकालेंगे equal dated if shift दबा के 9 उसके बाद हम date of birth पे click करेंगे comma फिर present date पे click करेंगे comma double quotation और उसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे extra days निकालने के लिए md और फिर double quotation लगाके bracket बंद करके enter करेंगे उन्हें 26 दिन extra हो चुके हैं अच्छा अब दुबारे निकालते हैं हम इक्वल उसके बाद हम equal dated if shift दबा के यह उसके बाद हमें क्या करना है हमें date of birth पे click करना है फिर comma लगाना है फिर present date पे click करके फिर comma लगाना है double quotation उसके बाद हम यहां पे md command चलाएंगे और फिर md को बंद करके और enter यह हमारा निकल गया है दो दिन तो हम इसे drag करा लेते हैं तो जल्दी निकल जाएगा तो यह extra days हो गया अच्छा अब उसके बाद हम यहां पे अब निकालते हैं extra days के बाद total days और total months तो हम यहां पे अगर हम डालते है total months तो total months का मतलब है कि जब इनका जनम हुआ था तो तब से अब तक मतलब 28, 1995 से लेकर 17,1, 2017 तक कितने months हो चुके हैं इन्हें मतलब जैसे age होते हैं 21 साल तो यह कितने month हो चुके हैं इनके जनम के बाद अब तक जब जनम से अब तक तो कैसे निकालेंगे equal dated if shift दवा के 9 उसके बाद क्या करेंगे हम उसके बाद हम लिखेंगे दुबारा हर बार की तरह date of birth पे क्लिक comma present date पे क्लिक फिर हमें comma लगाएंगे उसके बाद double quotation लगाएंगे double quotation लगाने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे m only m लिखेंगे और double quotation लगाके bracket बंद कर देंगे तो यह आपका total months निकल के आजाएगा दुबारा ट्राइ करते है equal और यहाँ पे हम लिखते है dated if shift दवा के 9 उसके बाद हम क्लिक करेंगे date of birth पे comma फिर हम ESP क्लिक करेंगे फिर comma फिर inverted comma M फिर double quotation फिर उसके ब्रेकेट बंद enter तो इस तरह से हम total जितने भी months है वो निकाल सकते हैं अच्छा next जो आता है वो आता है total days मनला जन्म से अब तक कितने दिन हो चुके हैं इन्हे clear तो total days कैसे निकालेंगे equal dated if shift दबा के 9 उसके बाद हमें date of birth पे क्लिक करना होगा फिर comma लगाएंगे फिर present date पे क्लिक करेंगे फिर comma लगाएंगे फिर double quotation उसके बाद हमें लिखना है d double quotation bracket बंद और enter तो total 7819 दिन होगे इनके दुबारा equal dated if लिखेंगे दूसरा निकालने के लिए shift दबा के 9 उसके बाद date of birth पे क्लिक comma present date पे क्लिक फिर उसके बाद फिर comma double quotation और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे यहाँ पे हम लिखेंगे d फिर double quotation bracket बंद एंटर तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं total date तो उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आया होगा और अब इसे थोड़ा सा हम modify कर लेते हैं colorful कर लेते हैं तो इसे यहाँ से हम select करेंगे सबसे पहले हम format में auto fit calculation with यह क्या है column with इसे सोरी इस पर click करेंगे तो यह set हो चुका है और तब भी थोड़ा से कमी लग रही है इसे हम थोड़ा सा बढ़ा ही लेते हैं ऐसे यहाँ से हम ऐसे इसे बढ़ा लेते हैं थोड़ा सा अच्छा लगेगा यह जो छोटे छोटे लग रहे हैं अच्छा जी उसके बाद हम डाटा का सेलेक्शन कर लेंगे डाटा का सेलेक्शन करने के बाद हम click करेंगे all borders पर उसके बाद इस एरिये का भी सेलेक्शन कर लेंगे और इसे हम heading में convert करेंगे bold, underline, हर बार कितर यह और यह तो यह हमारा हो गया birth calculation जो आज मैंने आपको बताया है अच्छा इसे भी हम थोड़ा सा अच्छा कर लेते हैं डो करके date of birth और यह आपका present date हो गया इसे green करते हैं green color dark green करते हैं और अच्छा लगेगा more color थोड़ा और green इसके बाद यह है month selection कर लेते हैं सभी को अब यह दूरा से लेक्ट है इससे थोड़ा सा अच्छा लगता है यह हो गया days निकालना है अब मैं इन्हें सेलेट कर लेता हूं ऐसे और format painter पर क्लिक करके ऐसे खीज देता हूं यहां तक तो यह हमारा data तयार हो गया है उम्मीद करता हूं आपके समझ में आया होगा अगर कोई भी दिक्कत आती तो मुझे आप comment box में comment भी कर सकते हैं और मैं उसे सुधानी पूरी कोसिस करूंगा मेरे page को like और subscribe करना ना भूले तो मिलते हैं नी वीडियो के साथ तब तब के लिया बाइब आपके ले बाइब